exercise 6.3 class 8 question 5 tick the correct option so इसमें कुछ question दिया है A, B, C, D तो इसमें से हमें correct जो option है उसको fine करना है पहले question A में दिया है the product of minus 7x square yz minus 7x square yz comma 13y square minus 13y square and yz तो इसका हमें product fine करना है product मतलब क्या होगा सभी की 20 में multiplication होगा तो पहले हम इसका numerator को multiply करेंगे 7x की साथ 13 को multiply जब होगा तो value आएगा 91 next इसमें minus है इसमें minus है total क्या होगा plus होगा x square इसमें किसी में भी x square नहीं है मतलब x का value नहीं है तो हम इधर लिख सकते है x square next y इसमें y है इसमें y power 2 है इसमें single y है तो y y power 2 and y इन सभी value को जब हम multiply करेंगे तो इसमें 1 है तो y power कितना हैगा तो y power value आएगा 1 plus 2 plus 1 तो finally y power कितना बनेगा 4 होनेगा तो y power 4 होगा next z इसमें 1 z है इसमें 1 z है तो z into z जब करेंगे तो z power कितना बनेगा 1 plus 1 मतलब z square होगा तो हम इसको लिख सकते है z square इसका जो option 3 में ये जो value निकल के आया ये similar है इसलिए answer क्या होगा 3 होगा तो a का हम answer लिख सकते है a equal तो हम इसे लिखेंगे answer t मतलब option 3 पर इसका value है 91 x square x square y power 4 and z square ये बनेगा इसका answer question b the product of minus 7 x y and x square minus 4 y square तो इसको हम पहले लिखेंगे minus 7 x y next लिखेंगे x square minus 4 y power 2 तो पहले हम क्या करेंगे इसके साथ इसको multiply करेंगे 7 x इसमें x है इसमें x square है तो x cube बनेगा इसमें y है इसमें y नहीं है तो y होगा इसमें minus है इसमें plus है plus minus मिलके minus होगा next इसमें minus है इसमें minus है दोनों मिलके plus 7 के साथ 4 को जब multiply करेंगे तो कितना आएगा 28 आएगा इसमें x है इसमें x नहीं है तो हम x लिखेंगे इसमें y है इसमें y power 2 है तो y power कितना बनेगा 3 बनेगा तो यह जो value हमें मिला इसको हमें option में find करना है इसमें option कांचा हैगा? option 2 आएगा option 2 ऐसे लिखेंगे minus 7x cube y plus 28xy cube तो यह बनेगा इसका answer question c the value of the expression 4xy bracket x square minus y square bracket close at x equal to minus 1 and y equal to minus 1 is जब इसमें x का value दिया है minus 1 and y का value दिया है minus 1 तो इसमें हमें एक expression दिया है 4xy and x square minus y square तो इसका total value कितना होगा? उसको find करने के लिए दिया है तो हम क्या करेंगे? बहुत ही easy होगा तो पहले हम इसमें x and y का value put करेंगे 4 into x का value है minus 1, y का value है minus 1 next इसमें x का भेलो हम put करेंगे minus 1 whole square minus y का भेलो put करेंगे minus 1 whole square next यह minus n मिलके plus होगा 1 into 1 equal to 1 so 1 की साथ 4 को multiply करेंगे तो 4 होगा next इसमें minus 1 को जब हम square करेंगे तो कितना हैगा 1 आएगा next इस minus 1 को जब square करेंगे तो कितना हैगा 1 आएगा इन दोनों की बीज में ये minus in रहेगा, तो bracket close होगा, minus 1 से plus 1 जब चला जाएगा तो कितना होगा, 0 होगा, तो 4 into 0 मतलब ultimately 0 होगा इसका answer, तो 5C का जो answer है, 5C में 0 किस में है, 0 option 4 में है, तो इसका answer हैगा option 4, और इसका value होगा 0, ये ही होगा इसका answer. Question D on simplifying, question D में ये एक expression दिया है, expression को पहले हमें solve करना है, तो expression क्या है, 3AB, A square minus B square minus 3B to A cube minus AB square plus 4AB, तो अभी हम क्या करेंगे, इसके साथ इसको multiply करेंगे, 3, इसमें A है, इसमें square है, तो A cube B बनेगा, minus, इसके साथ इसको जो multiply करेंगे, 3AB cube बनेगा, next minus, इसके साथ इसको जो multiply करेंगे, तो 3A cube B होगा, ये minus में है, ये minus में है, तो इसको हम क्या लिख सकते है, plus लिख सकते है, 3, इसमें 3B है, इसमें AB square है, ये B की साथ, ये B को multiply क्या हो बनेगा, B cube बनेगा, इधर A रहेगा, and A3 इधर रहेगा, 3A B cube होगा, next इसके साथ इसको हमें multiply करना है, 3 के साथ four को मौल्टिपलाई करेंगे, कितना बनेगा, 12, and B into B होगा, तो क्या होगा, B square होगा, और इधर A रहेगा, इसमें plus है, इसमें minus है, तो इधर minus रहेगा इसमें positive 3a cube b है इसमें negative 3a cube b है इसकी साथ यह कट जाएगा इसमें negative 3ab cube है इसमें positive 3ab cube है इसकी साथ यह कट जाएगा Finally value कितना रहेगा minus 12 a b squared question d का answer one होगा क्योंकि one में जो value दिया है वो value इसका जो solution में जो value निकाला है वो यह दुनों same है तो 5D का answer हम ऐसे लिखेंगे, 5D का answer, option क्या हैगा, option 1 होगा, तो option 1 equal to minus 12AB square, यह ही होगा 5D का answer. Question 6, tick the correct option, so question A में दिया है, the value of the expression, यह expression दिया है, इसमें x का value है, y का value है, तो इसमें से हमें यह जो expression का value find करना है, तो हम क्या करेंगे, पहले expression को लिखेंगे, 3xy bracket, x square minus xy plus y square, तो इसमें x का value दिया है, 1 and y का value दिया है, minus 1, तो अभी हमें यह जो x and y का value दिया है, यह value इसमें put करेंगे, तो 3, x का value होगा 1 and y का value होगा minus 1, next क्या होगा, x का value होगा 1 square minus, x में value दिया है plus 1 and y में value दिया है minus 1, तो plus, इसमें y का value कितना होगा, minus 1 whole square बनेगा, तो next हम क्या करेंगे, next इसको हम simplify करेंगे, minus and plus मिलके इधर minus होगा, 1 into 1 equal to 1 होगा, 1 से जब 3 को multiply करेंगे तो 3 होगा, तो इसमें से ये 1 को square करेंगे, तो 1 आएगा, minus and minus became plus होजाएगा, इधर 1 रहेगा, 1 को जब square करेंगे तो कितना आएगा, minus 1 को जब square करेंगे तो ये क्या बनेगा, plus 1 बनेगा, तो इन सभी value को जब add करेंगे तो value आएगा, minus 3 into plus 3, तो multiplication करके total value आएगा minus 9, तो minus 9, option 2 में है, option 2 answer होगा, तो 6 का answer होगा, 6A का हम answer ऐसे लिखेंगे, 6A का answer, option 2 और इसका value है minus 9, ये ही होगा उसका answer, question B, on simplifying, तो इसको हमें पहले simplify करना है, पहले हम लिखेंगे 4PQ, P square plus Q square close minus 4PQ, P square minus Q square, तो पहले क्या करेंगे, इसके साथ इसको multiply करेंगे, तो 4P, इसमें P है, इसमें square है, P power Q into Q, next, इसके साथ इसको जब multiply करेंगे, 4, इसमें Q square है, इसमें Q है, तो इधर क्या बनेगा, 4PQ power 3 होगा, minus, इसके साथ इसको multiply करेंगे, तो 4PQQ होगा, और इसके साथ इसको जब multiply करेंगे, इधर क्या बनेगा, 4PQ power Q होगा, इधर minus है, इधर minus है, तो मिलके बनेगा plus, तो यह जो p power 3 q है यह negative में है और यह positive में है दुनों क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा इधर 4p q power 3 है इधर 4p q power 3 है तो total कितना बनेगा 8p q power 3 क्योंकि यह दुनों like term है like term को कि लाइक term की सार like term हम क्या कर सकते है एडिशन और सबस्टेक्शन कर सकते है तो इसलिए हमें यह भेलो मिल गया है तो उसका यह जो expression हमने solve एशका answer यह निकल कहा गया तो option जहां में भी यह होगा यही उसका answer होगा तो 6b का answer होगा 6b का answer हमें क्या लिखना है q power 3 तो 8q power 3 यह यही बनेगा असका answer मतलब 3 जो option है यह इसका answer होगा तो हम लिखेंगे a p q power 3 यह होगा असका answer question c the number of term in the product of x minus 4 and x square minus 7x plus 12 यह जो दूनों expression दिया है expression का हमें कितना term है total उसको find करना है यह बहुत ही easy होगा पहला जो expression है x minus 4 और डूसरा जो expression है x square minus 7x plus 12 इन दुनों को हम पहले count करेंगे इसमें यह एक term है यह एक term है total 2 term होगा इसमें कितना term है यह एक term है यह एक term है और यह एक term है total 3 term है इन दुनों का product मतलब multiplication जब हम multiplication करेंगे total कितना हैगा 6 आएगा तो 6 ही इसका term बनेगा total terms कितना बनेगा 6 terms तो answer इसका आएगा यह जो option 2 में है यह option होगा तो answer 6 c का answer क्या बनेगा 2 2 को हम ऐसे इधर भेलो दिया है 6 ऐसे 6 लिखेंगे यह ही उसका answer बनेगा अगर हम चाहें तो इसके सार इसको multiply करेंगे next इसके सार इसको multiply करेंगे next इसके सार इसको multiply करेंगे next इसके सार इसको next again इसके सार इसको again इसके सार इसको multiply करेंगे तब ही same ही भेलो मिलेगा total कितना term मिलेगा 6 term मिलेगा तो यह बहुत easy है हम पहले count करेंगे, पहला जो expression है उसमें कितना है, और दुश्रा जो expression है उसमें कितना है, दोनों को हम क्या करेंगे, multiply करेंगे, यही इसका answer होगा. Question D, the area of a rectangle is length into breadth, if the length is x plus 3 unit and breadth is y minus 3 unit, the area is, तो इसमें हमें area fine करना है, तो question में दिया है area, area equal to length into breadth, तो length का भेलो क्या दिया है, length का भेलो दिया है x plus 3 and breadth का भेलो हमें मिला है y minus 3, तो y minus 3, अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, x के साथ y को जब multiply करेंगे तो भेलो आएगा xy and x की साथ जब 3 को multiply करेंगे minus 3x होगा next 3 की साथ y को मल्टीप्लाइ करेंगे plus 3y होगा and 3 की साथ 3 को मल्टीप्लाइ करेंगे minus 9 होगा क्योंकि plus इधर है इधर minus है total कितना बनेगा minus बनेगा 6d का जो answer होगा 6d का answer कॉंसा answer आएगा 2 होगा क्योंकि 2 में जो value है xy, इसमें भी xy है, next minus 3x, 3x को इसमें पीछे लिखा हुआ है, इसमें plus 3y को आगे लिखा हुआ है, इसमें कोई दिक्रन नहीं है, हम इसको ऐसे भी लिख सकते है, xy, xy plus 3y minus 3x minus 9, मतलब इसमें plus का value पहले लिखा हुआ है, और minus का value बाद में लिखा The volume of a box is given by a formula, length into breadth into height, if the length is 4x unit, breadth is 3y unit, and height is 2x square y unit, the volume is, तो volume इसमें कितना दिया है, length into breadth into height, यह दिया है, तो length का value हमें मिला है 4x, and breadth का value मिला है हमें 3y square, and जो height है, height का value मिला है 2x square y, इन सभी की 20 में हम ऐसे multiply sign लगाएंगे, 4 into 3 equal to 12, 12 into 2 equal to कितना बनेगा, 24, 24 होगा, next, इसमें x है, इसमें y है, इसमें x square है, तो x into x square, total कितना बनेगा, x cube बनेगा, इसमें y square है, इसमें y है, तो इसमें क्या बनेगा, y cube बनेगा, मतलब 24x cube, y cube, यह भी लो, जहां भी मिलेगा वही option, इस question का right answer होगा, तो 6e का answer हमें मिलेगा option 4 में, क्योंकि option 4 में, यह जो value है, यह value का similar value है, मतलब 24x cube, y cube, यही इसका answer होगा